हेलो, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख भी रहे होंगे और अपने हाफ ईयरली के एग्जाम की पूरी तैयारी कर रहे होंगे। I know class twelfth में हाफ ईयरली का कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होता है, लेकिन अगर आप हाफ ईयरली का एग्जाम अच्छे से दे पाओगे तो आप अपने आप को प्री बोर्ड के लिए, बोर्ड के लिए, क्योंकि ये जो मार्क्स आएगा ना आपका हाफ ईयरली का, ये कहीं ना कहीं आपके अंदर एक बहुत अच्छा खासा मोटिवेशन और डिसिप्लिन लेकर आएगा, तो हम इसको हल्के में नहीं लेंगे। और हाफ ईयरली में आपको पता है कि लगभग पहला जो फर्स्ट बुक है वो आता ही आता है, तो हम इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और टॉपिक देखते हुए चलेंगे जिसपे आपको अपने हाफ ईयरली में क्वेश्चन देखने को मिल ही जाएगा। तो स्किप नहीं करेंगे वीडियो को और एंड तक देखेंगे और साथ चलेंगे मेरे। आ जाओ, अगर मैं बात करूं बच्चा फर्स्ट रिलेशन एंड फंक्शन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, मैं बार बार कहती हूँ this topic is very important, class 11 से ही मैं बोलती आती हूँ। इसमें कुछ खास नहीं पढ़ना यार, खास नहीं पढ़ना मतलब पहला टाइप्स ऑफ रिलेशन पढ़ना है, इक्विवेलेंस रिलेशन पढ़ना है। भाई टाइप्स ऑफ रिलेशन पढ़ लिया तो ये इक्विवेलेंस रिलेशन क्या ही, किस खेत की मूली, मतलब जो, जो रिलेशन ये तीनों हो गया वो इक्विवेलेंस रिलेशन कहलाएगा। उसके बाद one one and on to, बस इसके अलावा क्या ही पढ़ना है बोर्ड के हिसाब से। भाई हम तो बोर्ड के हिसाब से बात कर रहे हैं, बोर्ड के हिसाब से इसके अलावा और पढ़ना ही क्या है, कुछ नहीं पढ़ना है। बस एक बार इक्विवेलेंस क्लास भी देख लेंगे हम लोग, और हम देख चुके हैं। मैंने पूरा का पूरा आपके मिड टर्म का लगभग फर्स्ट बुक का पूरा चैप्टर खत्म करा दिया है, लास्ट चैप्टर छोड़ के, वो भी हम आपके मिड, मिड टर्म एग्जाम से पहले खत्म करा देंगे। क्लियर? आपको बस ये टॉपिक ध्यान से पढ़ना है, types of relation and types of function, that's it, अपने बोर्ड एग्जाम के लिए। I know JEE के पेपर देना है या फिर सीयूटी का एग्जाम देना है तो आगे भी पढ़ना पड़ेगा, उस पर डिस्कस करेंगे, पहले हाफ ईयरली सुधारेंगे हम अपना। क्लियर? अब बात करते हैं inverse trigonometric function. Trigonometry function अच्छे से इलेवंथ वाला पढ़ लेना पहले। क्लियर? अब इसमें आपको कुछ नहीं पढ़ना है। पहला क्या, पहला आपको domain range principal value branch, इस पे आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, पक्का मिलेगा। Graph of inverse trigonometric function दिखेगा नहीं, एलिमेंट्री प्रॉपर्टी पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब बात करते हैं मैट्रिसेस। भाई ये चैप्टर पे तो दिल आ जाता है, इस पे और इसके बाद वाले चैप्टर पे। क्यों? क्योंकि बच्चा ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत इजी चैप्टर है, मार्क्स गेनिंग चैप्टर है, ठीक है। तो अगर मैं एनुअल पूरा बोर्ड की बात करूं तो इससे और डिटर्मिनेंट से मिला के 10 नंबर का क्वेश्चन पूछे। अब आपको इसमें से क्या पढ़ना है, कॉन्सेप्ट जो भी है आपका, मैट्रिक्स किसे कहते हैं, ऑर्डर क्या होता है, ये सीधे सीधे आपका एक है जिसका बेसिक नॉलेज होना चाहिए। आप क्या बेसिक नॉलेज होना चाहिए। देखो जिसपे मैं येलो लगा रही हूँ ना, वो मतलब आपको बस नॉलेज होना चाहिए। जिसपे मैं रेड मार्क कर रही हूँ मतलब उसके बारे में आपको अच्छे से नॉलेज होना चाहिए। टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि बस ये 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 टाइप्स है, ठीक है। टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स अच्छे से पढ़िए, नहीं पढ़ा है चैनल पे जाइए, अनु मैम का प्लेलिस्ट खोलिए, पूरा का पूरा मैट्रिक्स दिखेगा और अच्छे से दिखेगा। Transpose matrix, transpose of matrix is very important.
और उसके बाद जब ट्रांसपोज पढ़ ही लिया भाई तो ये पढ़ने में क्या दिक्कत है, सिमेट्रिक और स्क्यू खत्म। अब आगे करते हैं ऑपरेशन। ऑपरेशन आपको नॉलेज, आप यूँ ऑपरेशन कर लोगे भाई, आप ऑपरेशन में यूँ कर लोगे। तीन ऑपरेशन होते हैं, एडिशन सब्ट्रैक्शन सेम होते हैं, ये आप नॉलेज रखिएगा। दो मैट्रिक्स को ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, डायरेक्ट ऐड कर देते हैं। Multiplication is very important, multiplication is very very important, इसको आप स्किप मत कर दीजिएगा किसी कीमत पे। मैम आपने कहा था बस यूँ ही पढ़ लेना, भाई यूँ ही नहीं पढ़ना है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे आपको क्वेश्चन दिखेगा या आगे आपको इस पे और क्वेश्चन दिखेगा। Commutative property matrices and their existence of non zero matrices whose product is non, ये तो नॉलेज होना चाहिए। Invertible matrices and their proof पढ़ सकते हो, वॉन्ट, ठीक है, डायरेक्ट एमसीक्यू के लिए इसको क्या कर सकते हो, पढ़ लेना बस, एमसी फॉर द एमसीक्यू। आपको मालूम है इस बार थोड़ा पेपर का पैटर्न जो है, थोड़ा सा पेपर का पैटर्न जो है इस बार कैसा रहेगा मालूम है ना? आ जाओ, मैं क्या बोला, मैं कलर चेंज कर येलो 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 कर देती हूँ, आप पढ़ लीजिएगा। चलो अब आते हैं डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट भी इंपॉर्टेंट है, इस पे आपको इसी यहीं पे नहीं मिलेगा क्वेश्चन देखने को, आपको अपने बोर्ड में, अपने अदर एग्जाम में भी आपको भरपूर मात्रा में, खास करके प्रॉपर्टी पे भाई क्या क्वेश्चन देखने को मिलता है प्रॉपर्टी पे। Determinant of the square matrix निकालने आना चाहिए आपको सबसे पहले, ठीक है, और सबको आता भी है, ठीक है। And properties of the determinant, ये क्वेश्चन तो आप छोड़ ही नहीं सकते, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स। अब माइनर कोफैक्टर और determinant finding the area of triangle, minor and cofactor निकालना सीख लेना। एरिया ऑफ ट्रायंगल, इस पे एक क्वेश्चन पूछ देता है हर बार, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फिर adjoint and inverse of the square, जब आप पढ़ना शुरू करोगे ना और एक टॉपिक पढ़ोगे इसमें, तो होगा कि इसके आगे वाला पढ़ लेते हैं इसके, तो डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स आपको लालच देगा पढ़ने के लिए, भाई थोड़ा सा और, थोड़ा सा और करके पढ़ने के लिए। कंसिस्टेंसी एंड इनकंसिस्टेंसी, ये पूरा का पूरा एक ही टॉपिक है, नंबर ऑफ सोल्यूशन, बस बस बस, ठीक है। और एक ये टॉपिक सॉल्यूशन ऑफ द, यही हो गया भाई, ठीक है। और आपको मैं बोलूं फाइनली क्या पढ़ने के लिए, प्रॉपर्टी भाई, प्रॉपर्टीज छोड़ना नहीं है, डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज चाहे हो या फिर चाहे आपकी मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी हो, डायरेक्ट क्वेश्चन दे देते हैं सब, इतने ढीठ हैं सोचो बोर्ड वाले, डायरेक्ट बच्चे को ऐसे ना क्वेश्चन, देखो जो बच्चे सोचते हैं ना कि सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन क्वेश्चन, छोड़ो थियरी, थियरी कॉन्सेप्ट फॉर्मूला, फिर जाके क्वेश्चन, चारों करना है भाई। थियरी फॉर्मूला और कॉन्सेप्ट से मिलके ही आपका क्वेश्चन बनता है। तो ये जो बच्चे मैथ्स में जो छोड़ते हैं ना, बहुत बड़ी गलती करते हैं। Continuity and differentiability important chapter है। आप बोलोगे मैम आपने तो हर चैप्टर इंपॉर्टेंट ही बोल दिया, बच्चा मैं आप लोगों को ना आगे के हिसाब से ही बता रही हूँ कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लियर। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन।
आपका, मैं आपको बोल देती हूँ क्या, कंटिन्यूटी बच्चा कंटिन्यूअस है या नहीं। पहला क्या, कंटिन्यूअस, कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी चेक करो, पहला क्वेश्चन। डिसकंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी पॉइंट बताओ, दूसरा क्वेश्चन। तीसरा, अगर कंटि-, इफ कंटिन्यूअस है ये, अगर ये कंटिन्यूअस है तो वेरिएबल्स की वैल्यू बताओ। बस आपको बस ये चार टाइप के क्वेश्चन कंटिन्यूटी में करने हैं, भागना मत, इतना ही ती-, ये तीन टाइप के क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिख जाएगा। पहला कंटिन्यूअस चेक करो, कंटिन्यूटी है या नहीं किसी उस पॉइंट पे, डिसकंटिन्यूटी पॉइंट बताओ, और तीसरा अगर कंटिन्यूअस है तो वेरिएबल की वैल्यू बताओ। बस ये क्वेश्चन आपको पढ़ना ही पढ़ना है, मैंने कराया भी है। उसके बाद क्या, अगर मैं बात करूं बच्चा derivative of the inverse trigonometric function, अरे यार डेरिवेशन तो आप लोग का जान होगा, आप लोग यूँ कर लेते हो derivative, implicit function and concept of the exponential and logarithmic function, function derivative of the, यही वाला है, derivative of the log function और एक्सपोनेंट, लॉग डिफरेंशिएशन, ठीक है, and express in the parametric form, बस। एंड सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव आपको ये छुपड़ भाई इसमें छोड़ नहीं सकते ना, अब कैलकुलस में कुछ छोड़ नहीं सकते, अब आपको पढ़ना ही पड़ेगा। कैलकुलस पैंतीस नंबर रोल प्ले करता है, फिलहाल तो अभी दो चैप्टर आएगा, ये आपका कंटिन्यू। दूसरा चैप्टर दिस, ये चैप्टर जितना स्टार लगाऊँ उतना कम है, क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, पहला आपको application of derivative, rate of change बताना होता है, सीधे सीधे यहाँ लिख लो rate of change of bodies. दूसरा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। तीसरा कॉन्सेप्ट मैक्सिमम मिनिमम, बस ये तीन टॉपिक। पहला रेट ऑफ चेंज, दूसरा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन है या नहीं, तीसरा मैक्सिमम मिनिमम। ये आपका फर्स्ट बुक का है। इसके अलावा आपको कोई पास करा सकता है इन कॉन्सेप्ट के अलावा, तो आपका खुद पे भरोसा और मेहनत, डिसिप्लिन और आपके मोटिवेशन। इतना कर रहे हो आराम से, अगर सौ नंबर का भी पेपर बनेगा ना, आराम से सौ नंबर स्कोर करके आओगे। और हाफ ईयरली आपके पास चांस होता है ताकि आप अपने आप में जितनी भी गलतियाँ हो वो सुधार सकें। आई होप आप लोग इस बात से सहमत होंगे और पूरी मेहनत करेंगे अपने हाफ ईयरली को अच्छा करने का। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं, थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा।